चंदौली में एक ट्रेन के टॉयलेट में शव मिलने से हड़कंप मच गया। जानकारी के अनुसार फरक्का एक्सप्रेस के एस वन कोच में शव को पॉलिथीन से बांध कर रखा हुआ था, जिसकी दुर्गंध से शव का पता चल पाया है। इसके बाद जब ट्रेन दीनदयाल स्टेशन पर पहुंची तो जीआरपी ने शव को अपने कब्जे में लिया और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
फरक्का ट्रेन में एस वन कोच के बाथरूम में एक डेड बॉडी मिली है, जो काफ़ी सड़ी गली है, चार पाँच दिन पुरानी लग रही है, कीड़े पड़ गए हैं और इसको पंचायतनामा कार्रवाई की जा रही है। फिर आगे देखते हैं इसमें क्या होता है।
क्या इन्फॉर्मेशन मिली थी और क्या कार्रवाई की आपने?
ये कंट्रोल की सूचना थी कि ये बाथरूम से बदबू आ रही है और इस सूचना पर वहाँ पे पहुँचा गया तो देखा गया तो एक प्लास्टिक के पॉलीथीन में बंधी हुई एक डेड बॉडी है जो काफ़ी पुरानी लग रही है, तो पंचायतनामा कार्रवाई की जा रही है।
पहचान हो पाई?
क्या हत्या की संभावना लग रही है क्या कि कोई हत्या के द्वारा रख दिया उसको?
अब इस संदर्भ में पंचायतनामा पीएम के बाद ही कुछ कहा जा सकता है।
फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है और मृतक के परिजनों के बारे में पता लगा रही है, लेकिन अभी तक मृतक के परिजनों के बारे में कोई जानकारी इकट्ठा नहीं हो पाई है। देखना होगा पुलिस मामले का खुलासा कब तक करती है। पंजाब केसरी टीवी के लिए चंदौली से प्रदीप शर्मा की रिपोर्ट।